Hello ladies and gentleman, I welcome you all to Gyanam. तो आज हम यहाँ पे केमिस्ट्री के एमसीक्यूज के साथ जो प्रीवियस ईयर्स में बहुत बार रिपीटेड रिपीटेडली पूछे गए हैं तो उनको कवर करेंगे एक एक करके, और बस एमसीक्यूज ही नहीं उनके साथ जुड़े हुए सारे कंसेप्ट यहाँ पे हम समझने वाले हैं, ताकि इससे रिलेटेड भी, इस टॉपिक से रिलेटेड भी कोई एमसीक्यू आता है तो उसको आप बिल्कुल आसानी से कर पाओ एग्जाम में। ठीक है, तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारे पास पहला क्वेश्चन है, ठीक है, वो कहता है blue litmus paper is converted into red in solution of. भैया कहता है ब्लू लिटमस पेपर जो है वो लाल रंग का हो जाता है कौन से सोल्यूशन में? तो ऑप्शन हमारे पास क्या है, एसिड, बेस, सोल्ट या एम्फोटेरिक सोल्यूशन। तो यहाँ पे पहले तो देखेंगे भैया, एक ट्रिक मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ट्रिक से पहले समझेंगे कि भैया एसिड क्या होता है, बेस क्या होता है, एम्फोटेरिक या फिर न्यूट्रल चीज क्या होती है, ठीक है, सोल्ट्स क्या होते हैं। इस कंसेप्ट को यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे, उसके बाद आप खुद आप इसको आंसर कर पाओगे। ठीक है, just give me a second. अगर मैं बात करूं किसकी, एसिड की, तो भैया अलग अलग कंसेप्ट हैं, तीन अलग अलग कंसेप्ट हैं। सबसे पहले आता है अर्हेनियस कंसेप्ट। अर्हेनियस कंसेप्ट कहता है जो एसिड है वो एक्वस सॉल्यूशन में, aqueous solution in the sense water का जो सॉल्यूशन है, किसी भी एसिड को अगर पानी में घोलेंगे तो वो क्या करेगा, H plus ion release करेगा। ये कौन सी है, अर्हेनियस इक्वेशन है, अर्हेनियस इक्वेशन है ये, ठीक है। और भैया लीवियस क्या कहते हैं, कहते हैं लीवियस के अकॉर्डिंग जो एसिड होते हैं वो क्या है, इलेक्ट्रोफाइल्स हैं। अब लीवियस का क्या कहना है यहाँ पे, लीवियस का कहना है एसिड्स are electrophiles, मतलब ये क्या है, इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रॉन्स को प्यार करने वाले, ठीक है। मतलब क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स को ये क्या करते हैं, अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, they accept electrons, ठीक है। और तीसरी जो यहाँ पे डेफिनेशन आती है वो होती है ब्रॉन्स्टेड लॉरी डेफिनेशन, ठीक है, कौन सी, ब्रॉन्स्टेड लॉरी डेफिनेशन, ठीक है, यह कंसेप्ट ब्रॉन्स्टेड लॉरी कंसेप्ट कहता है जो एसिड्स हैं, जितने भी एसिड्स हैं, ठीक है, ये क्या करते हैं, एक प्रोटॉन को डोनेट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं ये, प्रोटॉन को डोनेट कर सकते हैं। तो भैया प्रोटॉन को हम लोग H positive ion से भी कह सकते हैं, H positive भी कह सकते हैं, क्योंकि हमें पता है हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप्स होते हैं भैया, कौन से, तो प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रीटियम, है ना, तीन आइसोटोप है। जो प्रोटियम है उसमें बस एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो H plus मतलब इलेक्ट्रॉन एक निकाल दिया तो पीछे क्या बच गया, प्रोटॉन, है ना। तो ये तीन हम लोगों के पास अलग अलग कंसेप्ट हैं एसिड के लिए। अब देखते हैं भैया बेस क्या होता है हमारे पास यहाँ पे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं किसकी, बेस की, base. तो भैया यहाँ पे अर्हेनियस जी क्या कहते हैं, क्या कौन से अर्हेनियस क्या कहते हैं, लीवियस क्या कहते हैं, और यहाँ पे ब्रोंस्टेड लॉरी क्या कहते हैं। ये तीन कंसेप्ट हम देखेंगे बेस के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले जो अर्हेनियस जी कहते हैं, अर्हेनियस कहता है कि भैया जितने भी बेसिस हैं वो O H negative ion क्या करते हैं, रिलीज करते हैं किसमें, एक्वस सॉल्यूशन में। एक्वस सॉल्यूशन मतलब जब किसी भी चीज का हम सॉल्यूशन बनाते हैं वाटर में और वाटर को एज अ सोलवेंट लेते हैं, और किसी भी हम सब्सटेंस को एज अ सोल्यूट लेते हैं वाटर में, एज अ वाटर को एज अ सोलवेंट लेते हैं, तो उस तरह के सोल्यूशन में अगर कोई बेस है तो वो O H negative ion release करेगा। फॉर एग्जांपल हमने हमने यहाँ पे लिया N A O H, K O H, तो जब इसको वाटर में घोलेंगे, ठीक है, तो दोनों क्या देंगे यहाँ पे, ये देंगे O H negative plus N A positive ion। तो यहाँ पे O H negative आया, यहाँ पे भी K positive और O H negative ion, तो भैया O H negative ion तो दोनों ने दिया, ठीक है, अंडरस्टैंड। उसके बाद कहता है लीबियस भाई क्या क्या कहते हैं कि जो क्या करते हैं, इलेक्ट्रोफोबिक होते हैं, इलेक्ट्रोफोबिक होते हैं मतलब इलेक्ट्रॉन्स को क्या करते हैं, डोनेट करते हैं, डोनेट इलेक्ट्रॉन्स, वो क्या होते हैं, वो होते हैं बेस। वो सारी चीजें क्या होती हैं, बेस। और ब्रोंस्टेड लोरी क्या कहते हैं, जो भैया प्रोटॉन को एक्सेप्ट करते हैं, प्रोटॉन को क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, या फिर H positive ion को एक्सेप्ट करने की जिनके अंदर टेंडेंसी होती है वो क्या होते हैं, बेस होते हैं। तो this was three concept for acid and base. अब देखते हैं what are salts, ठीक है। तो भैया हम देखते हैं जब भी हम लोग एसिड को किसी बेस के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो हमारे पास हमेशा प्रोडक्ट में सॉल्ट और वाटर रिजल्ट में मिलता है। क्या मिलता है? सॉल्ट प्लस वाटर रिजल्ट में मिलता है। और इस रिएक्शन को न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हम लोग कहते हैं, ठीक है। और ये तो रहेगी हमारी बात है। अब कोई चीज न्यूट्रल क्या है, ठीक है, तो हम देखते हैं कि धीरे धीरे हम लोगों ने क्या करा। देखो पहले क्या कहते थे, कोई चीज खट्टी है तो वो क्या है, एसिड है, कोई चीज कड़वी है तो वो बेस है। अब हर चीज को आप चख तो नहीं सकते ना, साइनाइड अपनी जुबान पे लगा लिया, आपका तो पत्ता कट गया, ठीक है। तो हम क्या हमने क्या, और सारी चीजें खाने लायक भी नहीं होती है, सारी चीजों को आप टेस्ट से डिटरमाइन भी नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो आपको लगेगा खट्टा है लेकिन वो एसिड होगा नहीं, है ना। तो अब देखते हैं, इसके लिए हम देखते हैं कि कुछ ऐसे तरीके ईजाद हुए जिससे हम मेजर कर सके कि एसिड कोई चीज़ एसिडिक है या बेसिक बेस बेसिक है। अब इन तरीकों में हम लोगों को एक चीज़ की ज़रूरत पड़ती थी, वो होते हैं इंडिकेटर। कोई ऐसी चीज़ जिसके साथ हम एसिड या बेस को रिएक्ट करवाए तो वो इंडिकेट कर सके कि ये चीज़ एसिड है या बेस है। तरह तरह के इंडिकेटर हमारे पास यहाँ पे ईजाद कर लिए गए, जैसे पी एच स्केल हो गया, ठीक है, वो तरी मेजर मेजर करने का पी एच पेपर बन गया, वो भी इंडिकेटर है एक तरह का, ठीक है। पी एच मीटर अलग अलग तरह का होता है, इलेक्ट्रॉनिक हो गया, सौ तरीके के पी एच मीटर हैं, ठीक है, जो पी एच बताते हैं।
उसके बाद हमने देखा लिटमस पेपर हो गया। नेचुरल इंडिकेटर भी है, जैसे हल्दी हो गया। हल्दी को जब आप किसी एसिड के साथ रिएक्ट करवाओगे तो हल्दी वैसी की वैसी रहती है, अपना कलर नहीं बदलती है। जब किसी बेस के साथ रिएक्ट करवा दोगे तो हल्दी लाल रंग का हम देखते हैं अपने कलर में चेंज लाती है और लाल हो जाती है। जैसे कि हमने देखा है कि जितना भी हम खाना वाना बनाते हैं उसमें हल्दी डालते हैं तो हल्दी पीली रहती है, ठीक है, खाने को पीला रंग देती है। आपने देखा ही होगा ना, नींबू डालते हैं खाने में, टमाटर डाल दिया तो वो पीला ही रहता है। लेकिन वही हल्दी का दाग आपके कपड़े पे लग गया और उधर आपने उसके साथ साबुन के साथ धो दिया, साबुन एन ए ओ एच से भी बना हो सकता है या किसी बेस से बना होगा, है ना। तो वहाँ पे जब वो बेस के साथ रिएक्ट करता है तो आपने देखा होगा कपड़े का जो वहाँ पे पीले कलर का दाग होता है वो लाल रंग का हो जाता है। हल्दी नेचुरल इंडिकेटर, बहुत सारे नेचुरल इंडिकेटर भी हमारे पास यहाँ पे इस तरीके के हैं, ठीक है। तो इंडिकेटर क्या करते हैं, बताने में हेल्प करते हैं कि कोई चीज़ एसिड है या कोई चीज़ क्या है, बेस है, ये सब बताने में मदद करते हैं, ठीक है। तो अगर हमने देखा कि मान लो जैसे पीएच पीएच का एग्जाम्पल लेते हैं तो हमें पता है पीएच स्केल एक से लेकर चौदह तक होती है, ठीक है। तो अब हम देखा कि बीच में हम देखे सात नंबर आता है, तो कहा एक से सात तक एसिड होते हैं और सात के बाद क्या होते हैं, बेस होते हैं। तो हमने कहा जिन चीज़ों की वैल्यू सात है वो न्यूट्रल हुए, ना वो एसिड हुए ना वो बेस हुए। तो भैया ना कोई चीज़ अगर ना एसिड है ना बेस है, उनके बीच की है, तो हमने कहा कि this is neutral. लेकिन यहाँ पे एक टर्म आती है एम्फोटेरिक। अब एम्फोटेरिक में हम लोग देखें अगर, तो एम्फोटेरिक ऐसी चीजें हैं जो जरूरत पड़ने पे एसिड की तरह भी बिहेव कर सके और जरूरत पड़ने पे बेस की तरह भी बिहेव कर सके। अगर एग्जांपल लूं मैं यहाँ पे आपको एग्जांपल दूं, एग्जांपल में आप देखो वाटर एच टू ओ, जरूरत पड़ने पर अब भैया इसके पास क्या है, एक H positive ion है और एक OH नेगेटिव आयन है। जरूरत पड़ने पर ये H positive ion भी रिलीज कर सकता है, OH नेगेटिव आयन भी रिलीज कर सकता है। तो एज ए एसिड भी बिहेव कर सकता है और एज अ बेस भी ये बिहेव कर सकता है। लेकिन कुछ ऐसी और एग्जांपल है, हर देखो हर न्यूट्रल चीज जरूरी नहीं है कि एम्फोटेरिक हो, ठीक है। वाटर न्यूट्रल भी है और एम्फोटेरिक भी है। तो I hope आप लोगों को यहाँ पे ये चीजें पता चल गई होंगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे वैसे ही जब मैंने बताया बहुत सारे इंडिकेटर हैं, उनमें से ही एक इंडिकेटर कौन सा है हमारे पास, लिटमस पेपर, ठीक है। तो लिटमस पेपर को हम लोगों को बार बार कंफ्यूजन होती है कि रेड लिटमस क्या करता है, ब्लू लिटमस क्या करता है। तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पे एक ट्रिक बताने वाला हूँ। इस ट्रिक के बाद आप कभी नहीं भूलोगे कि ब्लू लिटमस क्या करता है, रेड लिटमस क्या करता है। वो ट्रिक क्या है, बार, बी ए आर और R R sorry R B B, ये ट्रिक है आपकी। अब इसमें क्या है देखो, अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे। अब हमने देखा ब्लू लिटमस प्लस एसिड, तो भैया लिटमस पेपर कैसा हो जाएगा, ऑलवेज it turns red. मतलब ब्लू लिटमस पेपर को जब हमने एसिड के साथ आ, क्या करा, हमने यहाँ पे ट्रीट करा, तो वो क्या बन जाएगा, हमेशा रेड कलर का लिटमस पेपर बन जाएगा। लेकिन अगर ब्लू लिटमस के साथ हमने बेस को क्या करा, बेस डाला, तो कुछ भी नहीं बनेगा, वो ब्लू ही रह जाएगा, कोई रिएक्शन ही नहीं होगी, ठीक है। वैसे ही रेड लिटमस plus base, हमें क्या मिलता है यहाँ पे ब्लू कलर का लिटमस पेपर मिलता है। ब्लू कलर का लिटमस पेपर यहाँ पे हम लोगों को मिलता है। Red litmus plus base gives to blue, हम लोग को ब्लू कलर का क्या मिलता है यहाँ पे, ठीक है, लिटमस मिल जाता है। अंडरस्टैंड। और अगर रेड लिटमस के साथ हम लोग एसिड को रिएक्ट कराएं तो भैया वो कलर में चेंज नहीं लाता है, वैसा का वैसा ही रह जाता है। तो I hope आप लोगों को ये चीज़ समझ आ गई होगी अच्छे से, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं, ठीक है, ये ट्रिक से आप लोगों को आसानी से कोई भी चीज़ आप प्रॉब्लम इससे सोल्व कर पाओगे। तो यहाँ पे आंसर देखते हैं, कहता है blue litmus paper converted to red. Blue किस में कन्वर्ट हो रहा है, रेड में। तो किसकी प्रेजेंस में होगा भैया, एसिड की प्रेजेंस में होगा। तो यहाँ पे आप खुद आप आंसर देख लीजिए किसकी प्रेजेंस में होगा, एसिड की प्रेजेंस में ये यहाँ पे हमारे पास होने वाला है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो कहता है the neutralization reaction is in neutralization reaction the product is. तो हमने देखा था किसी भी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में प्रोडक्ट क्या होता है, सोल्ट प्लस वाटर होता है। यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने क्या ले लिया यहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में हमने देखा था what is the neutralization reaction, है ना, जिसमें हमने एक ले लिया acid, let it be H C L plus N A O H ले लिया। अब ये क्या हो गया, एक बेस हो गया, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड, और हमारे पास क्या हो गया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। अब इनको हमने रिएक्शन करवाया तो भैया अब यहाँ पे क्या होंगे, आयन एक्सचेंज होंगे। ये H positive जो है इस O H negative के पास चला जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, H two O, मतलब क्या बन गया यहाँ पे, वाटर बन गया। अब पीछे क्या बन गया, Na positive और Cl negative, ये आपस में जुड़ गए तो क्या बन गया, N A C L। अब ये क्या है, कॉमन सोल्ट, ये क्या है, कॉमन सोल्ट, साधारण नमक, ठीक है। तो भैया हमने देखा रिजल्ट क्या होगा यहाँ पे, आप आराम से रिजल्ट देख सकते हो। अब एसिड और बेस को बदल के देख लो तब भी वाटर प्लस सोल्ट ही यहाँ पे बनने वाला है, ठीक है, हमेशा वाटर और सोल्ट यहाँ पे बनने वाला है, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो ये था न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। I hope आप लोगों को यहाँ से यहाँ पे ये अच्छे से पता चल गया होगा। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, सी, सोल्ट प्लस वाटर, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो एसिड और बेस मिलाएंगे तो हमेशा क्या बनता है, सोल्ट प्लस वाटर। क्या बनता है हमेशा, सोल्ट प्लस वाटर, या फिर कह सकते हो ब्राइन सोल्यूशन, नमकीन पानी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कहता है the negative logarithm the negative logarithm value of hydrogen ion is called. तो भैया negative logarithm value of hydrogen ion को हम क्या कहते हैं, पी एच कहते हैं। क्या कहते हैं, P H. और भैया यहाँ पे हाइड्रोजन आयन की जगह यहाँ पे आ जाए हाइड्रोक्साइड या फिर हाइड्रोक्साइड आयन आ जाए, O H ion आ जाए, तो उसे क्या कहते हैं? P O H, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? पी एच होगा। क्या होगा आंसर यहाँ पे? पी एच। यहाँ पे आप पी एच मीटर देख सकते हो कि वन टू सेवन तक क्या होते हैं, जितनी भी चीजें होती है एसिड होती है, और जितनी वैल्यू क्या है जीरो और वन के पास है उतना ज्यादा चीज क्या होगी? एसिडिक होगी, और जितना उससे दूर जाएगी उतना ज्यादा क्या होगी? बेसिक होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये आपको एक छोटा सा आप यहाँ पे एक इंडिकेटर, ठीक है, या फिर पी एच मीटर का आप दिख दिख जाएगा आपको, ठीक है, अंडरस्टैंड। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, कहता at higher altitudes the boiling point of water is lower because. अब हायर एल्टीट्यूड पे बॉइलिंग पॉइंट कम क्यों होता है? तो भैया क्यों होता है, पहले देखते हैं बॉइलिंग पॉइंट का यहाँ पे थोड़ा सा कंसेप्ट, ठीक है। अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊं ये, ठीक है, ये मान लो कोई भी आपका सरफेस है, अब यहाँ पे कोई लिक्विड है, ठीक है, कोई भी लिक्विड है यहाँ पे। अब यहाँ पे सरफेस टेंशन है, क्योंकि हमने देखा एक मॉलिक्यूल यहाँ पे है तो ये मॉलिक्यूल हर दूसरे मॉलिक्यूल पे यहाँ पे क्या कर रहा है एग्जैक्टली, देखो यहाँ पे क्या कर रहा है, उस पर फोर्स लगा रहा है और दूसरा मॉलिक्यूल इसको काउंटर फोर्स लगा रहा है, तो ये बैलेंस है। लेकिन जो सरफेस पे मॉलिक्यूल है उसको देखो टोटल इनवर्ड पुल है, ठीक है, नीचे से मॉलिक्यूल उस पर क्या कर रहे हैं, उसको खींच रहे हैं, ऊपर की तरफ कोई पुल है नहीं, तो इस वजह से क्या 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 क्रिएट हो जाती है यहाँ पे surface tension, a force acting perpendicular to the surface, तो उसको क्या कहते हैं हम लोग, सरफेस टेंशन, ठीक है। अब हमने देखा कि जैसे ही हमने यहाँ पे हीट दी है ना, नीचे से हमने हीट करा किसी चीज को, तो हम देखते हैं अब यहाँ पे मॉलिक्यूल्स के पास एनर्जी आना शुरू हो गई, और जब वो एनर्जी, ठीक है, इतनी ज्यादा हो गई कि भैया मॉलिक्यूल्स अपनी सरफेस टेंशन को छोड़ के, ठीक है, मॉलिक्यूल्स की जो एनर्जी है वो भैया इतनी हो गई कि किसको डोमिनेट कर सके, यहाँ पे बाहर क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेयर का प्रेशर। अब एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, हमने देखा कि air is composition of load of gases, ठीक है, जिसमें हम देखते हैं सबसे ज्यादा नाइट्रोजन होती है, फिर ऑक्सीजन, फिर आर्गोन, फिर कार्बन डाइऑक्साइड, बहुत सारी गैसेस है, ठीक है। अब we all are surrounded by air, मतलब धरती किससे घिरी हुई है, एयर के ब्लैंकेट से घिरी हुई है, उसे कहते हैं एटमॉस्फेयर। अब उन हवाओं का कुछ भार भी है जो वो हम पे एक्सर्ट कर रही है, ठीक है। तो हमें पता ना, pressure, force acting upon an area is what, pressure. तो pressure that is being exerted by weight of, या force that is being exerted on area by the weight of air is atmospheric pressure. तो भैया हम अब देखते हैं कि जब इनके पास इतनी एनर्जी है कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को ये काउंटर कर सके, तो भैया ये क्या करते हैं, ये यहाँ पे हम देखते हैं वेपर स्टेज में उड़ के ये भैया कहाँ पे चले जाते हैं, एटमॉस्फेयर में चले जाते हैं। तो जितना कम एटमॉस्फेरिक प्रेशर उतनी कम एनर्जी चाहिए, मतलब उतनी कम हीट में ही क्या हो जाएगी, बॉइलिंग अचीव हो जाएगी। अंडरस्टैंड? ये आपको थोड़ा सा कंसेप्ट पता चल गया। अब यहाँ पे हम लोग उसी कंसेप्ट को देखते हैं। कहता है हाई एल्टीट्यूड, मतलब जहां पे हम देखते हैं जहां पे हाई एल्टीट्यूड मतलब पहाड़ों में या जहां पे समुद्र तल से ऊंचाई बहुत ज्यादा है वहां पे बॉइलिंग पॉइंट कम क्यों होता है? तो हमें पता है ये हमारी धरती है, है ना। तो जैसे ही हम देखते हैं कि हम ऊपर की तरफ जाएंगे, देखो अब मान लो कोई इंसान यहाँ पे है और कोई इंसान यहाँ पे है ना, ये चारों तरफ हवा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हवा है वो ज्यादा है तो हवा का भार भी ज्यादा होगा। जैसे ऊपर की तरफ जाएंगे तो हवा कम हो गई, तो हवा देखो कम, हवा का भार भी कम होगा, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ पे क्या होगा, कम होगा। तो भैया एटमॉस्फेरिक प्रेशर को काउंटर करने के लिए कम ही हीट चाहिए होगी, है ना भैया। क्यों? क्योंकि भैया एटमॉस्फेरिक प्रेशर is low, ठीक है। इस वजह से हम लोग देखते हैं वाटर जल्दी बॉइल हो जाता है, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो हम आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो कहता है pure water does not conduct electricity because it is. अब जो शुद्ध जल है वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट क्यों नहीं करता है? तो let me tell you, ठीक है। अब किसी भी किसी भी चीज को अगर चार्ज को कंडक्ट, किसी भी चीज को क्या करना है हम लोगों को, करंट को या इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करना है, एक जगह से दूसरी जगह ले जाना चाहिए, ले जाना है, तो उसके लिए भैया चार्ज कैरियर्स चाहिए या फिर इलेक्ट्रॉन कैरियर्स चाहिए, ठीक है, या फ्री हमारे पास ऐसे आयंस होने चाहिए जो चार्ज को एक जगह से दूसरी जगह ले जाएं, ठीक है। तो फ्री आयंस हो, फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो, या फिर कोई भी ऐसा कैरियर चाहिए जो चार्ज को एक जगह से दूसरी जगह ले जाए, ठीक है। लेकिन अगर बात करें वाटर की, एच टू ओ की, ठीक है, तो भैया वहां पे H positive ion जो है, ठीक है, वो बाइंडेड होता है O H negative ion से, बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्सेस से, ठीक है। हम लोग देखते हैं बहुत ही स्ट्रॉन्ग फोर्सेस से वो क्या होता है, बाइंड होता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हम देखते हैं ये बाइंडेड है, ये फ्री नहीं है, ठीक है। ये फ्री होते अगर यहाँ पे H positive ion अगर फ्री होता तो वो क्या करता कि वो भैया इलेक्ट्रॉन को लेके दूसरी तरफ चला जाता, और हम कहते हैं कि भैया इलेक्ट्रिसिटी को या करंट को इसने क्या कर दिया, कंडक्ट कर दिया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। तो प्योर वाटर में हम लोग देखते हैं ऐसा कुछ है नहीं, तो ये क्या होता है, इसीलिए हम देखते हैं कि भैया एक अच्छा कंडक्टर नहीं होता है। लेकिन हमने इसमें कोई इंप्योरिटी डाल दी, यहाँ पे Na positive डाल दिया, Cl negative डाल दिया, तो भैया यहाँ पे नमकीन पानी क्या होता है, अच्छा कंडक्टर होता है किसका, इलेक्ट्रिसिटी का, क्योंकि यहाँ पे फ्री आयंस यहाँ पे आ गए हमारे पास जो क्या कर सकते हैं, चार्ज को कैरी कर सकते हैं, अंडरस्टैंड। तो यहाँ पे हम देखते हैं आंसर क्या होगा यहाँ पे, because they are not ionized, ठीक है, because they are not ionized, ठीक है, इसलिए pure water is not good conductor of electricity, ठीक है। अब कहता है atomic number of atom changes with change of, तो भैया कहता है एटॉमिक नंबर चेंज होता है किसकी मदद से, कि अगर क्या बदले इनमें से तो एटॉमिक नंबर ही चेंज हो जाता है, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन या ऑल ऑफ these. तो यहाँ पे समझते हैं पहले फंडा एटॉमिक नंबर का। तो भैया एटॉमिक नंबर मतलब इन न्यू, देखो सबसे पहले कंसेप्ट समझते हैं, इन एनी न्यूट्रल एटम, ठीक है, कोई भी न्यूट्रल एटम है, let it be hydrogen, तो इसमें क्या होगा, या कोई भी है, ठीक है, इसमें नंबर ऑफ न्यूट्रल है, ठीक है, number of electrons is always equal to number of protons. Number of electron किसके इक्वल हुए, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के। लेकिन हमने इसको क्या कर दिया, आयनाइज कर दिया, H positive बन गया, एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिया, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन किसके होंगे, नंबर ऑफ प्रोटॉन से अलग हो जाएंगे। अब यहाँ पे हमने देखा कि हमने यहाँ पे एटम किसके साथ, इलेक्ट्रॉन्स के साथ छेड़खानी कर दी। किसके साथ छेड़खानी कर दी, इलेक्ट्रॉन्स के साथ छेड़खानी कर दी। H positive में हमने देखा कि यहाँ पे, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, समझाता हूँ आप लोगों को। यहाँ पे मान लो आपके पास क्या है, H positive है, ठीक है, H है, हाइड्रोजन है। अब इससे इसके पास क्या है, देखो पहले सिर्फ हाइड्रोजन की बात कर रहा हूँ, ठीक है, प्रोटियम की एक इलेक्ट्रॉन और एक क्या है, प्रोटॉन। मैंने एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिया तो ये क्या बन गया, H positive. रहा तो ये हाइड्रोजन ही ना, रहा तो ये हाइड्रोजन ही, एटॉमिक नंबर कितना रहा इसका, एक ही रहा, ठीक है, हाइड्रोजन से हीलियम थोड़ी बन गया, ये रहा तो हाइड्रोजन ही। लेकिन यहाँ पे अगर हमने इलेक्ट्रॉन के साथ छेड़खानी करी तो रहा तो हाइड्रोजन ही, ये तो बदला ही नहीं। अब क्या करते हैं, इसमें हम लोग एक न्यूट्रॉन ऐड कर देते हैं, एक न्यूट्रॉन, ठीक है, मतलब हमने क्या कर दिया, खेल खेल में एक न्यूट्रॉन ऐड कर दिया, तो अब ये क्या बन गया, रहा तो हाइड्रोजन ही ना, हाइड्रोजन का दूसरा आइसोटोप बन गया जिसे ड्यूटेरियम कहते हैं, जिसमें ड्यूटेरियम में क्या होता है हमारे पास, एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन। अब एक और हाइड्रोजन ऐड कर देंगे तो ये ट्रिटियम बन जाएगा, लेकिन रहा तो हाइड्रोजन ही। लेकिन अगर मैंने क्या करा, अगर मैंने अब इसमें ये क्या कर दिया, यहाँ पे थोड़ा अगर चेंज कर दिया, अब मैंने यहाँ पे इसमें एक प्रोटॉन ऐड कर दिया, क्या कर दिया ऐड, एक प्रोटॉन ऐड कर दिया, तो भैया ये क्या बन जाएगा, हीलियम बन जाएगा, हीलियम पॉजिटिव, ठीक है, हीलियम बन जाएगा ये, ठीक है। और ऐसा कहाँ पे देखते हैं हम लोग, न्यूक्लियर फ्यूजन में देखते हैं। कहाँ पे देखते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन में देखते हैं। तो हमने देखा अगर हम लोग नंबर ऑफ प्रोटॉन के साथ कोई चेंज करते हैं तो एटम का अब एटॉमिक नंबर जो है वो अपने आप ही बदल जाता है, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो यहाँ पे हम हमारे पास आंसर क्या होगा, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, या फिर प्रोटॉन्स के साथ हम जब छेड़छाड़ी करते हैं तब अपने आप हम देखते हैं कि एटम जो होता है वो अपना एटॉमिक नंबर बदल लेता है, क्योंकि एटम ही बदल गया, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कहता है by which of the following method we can separate water and salt from brine solution. अब ब्राइन सॉल्यूशन मतलब नमकीन पानी का घोल। अब नमकीन पानी के घोल से हमने क्या करना है, यहाँ पे नमक को अलग करना है पानी से। तो सबसे पहले देखते हैं इवेपोरेशन क्या होता है। तो भैया evaporation is a process in which हम क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं इवेपोरेशन में, हम लोग लिक्विड को हीट करते हैं और इतना ज्यादा हीट करते हैं कि वो वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है। क्या कन्वर्ट हो जाता है, वेपर्स में। या फिर हम कह सकते हैं कि लिक्विड कौन सी स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है, गैसी स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब सब्लिमेशन में क्या होता है, जो सॉलिड है उसको इतना हीट करते हैं कि वो बिना लिक्विड स्टेज के सीधा किस में कन्वर्ट हो जाता है, गैसी स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है। स्टेट्स ऑफ मैटर में हमने अच्छे से पढ़ा है ना ये। कंडेंसेशन में क्या होता है, उल्टा होता है, जो गैसेस होती है उनको ठंडा करते हैं, वो किस में कन्वर्ट हो जाती है, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। और फ्रीजिंग में क्या होता है, जो लिक्विड है Just give me a second है, जो लिक्विड है जो लिक्विड है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, सॉलिड में। लग गया पता? क्लियर यहाँ पे सारी बात क्लियर? यहाँ पे यहाँ पे क्लियर है सारी बात? तो हमने यहाँ पे हमने देखा कि हमारे पास क्या है, यहाँ हमारे पास तो सिर्फ और सिर्फ लिक्विड है, है ना। क्या है हमारे पास? लिक्विड है, और लिक्विड में कुछ हमारे पास सॉलिड घुला हुआ है। अब इसे अलग करना है तो हम क्या करेंगे, इस लिक्विड को हीट करेंगे। ये लिक्विड क्या करेगा, अब मान लो ये पानी है, इसमें ये नमक है, ठीक है। तो अब हमने जब ये लिक्विड को हीट करा तो ये लिक्विड सारा क्या बन गया, गैस बन गया, पीछे ये जो नमक था वो नीचे रह गया। तो कौन सा प्रोसेस होगा यहाँ पे, इवेपोरेशन यहाँ पे इसका आंसर होने वाला है, ठीक है। तो क्या आंसर होने वाला है यहाँ पे, इवेपोरेशन। इसी तरीके से हम लोग क्या करते हैं, समंदर के पानी से क्या करते हैं, क्या बनाते हैं समंदर के पानी से, नमक बनाते हैं, ठीक है। समंदर के पानी से जो नमक बनता है इसी प्रोसेस के थ्रू हमारे पास बनता है। जो अगला क्वेश्चन है कहता है neutrons are present in all atom except, कहता है न्यूट्रॉन जो है वो सारे एटम्स में होता है किसी एक को छोड़ के। तो भैया सीधा आंसर क्या है, हाइड्रोजन, ठीक है। हाइड्रोजन का एक ऐसा आइसोटोप है, ठीक है, जिसे हमने देख भी लिया, प्रोटियम। तो प्रोटियम को हमने देख तो लिया, प्रोटियम में सिर्फ क्या होता है, एक एक क्या होता है, प्रोटॉन होता है और एक इलेक्ट्रॉन होता है। बाकी जितने भी एटम हैं उनमें एक ना एक न्यूट्रॉन तो जरूर ही होता है, बेशक एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, लेकिन एक तो होता ही होता है। अगर किसी में जीरो न्यूट्रॉन है तो वो सिर्फ हाइड्रोजन का एक आइसोटोप जो है प्रोटियम, सिर्फ वो है, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो यहाँ पे आपको इसका आंसर तो मिल ही गया है, ठीक है, अंडरस्टैंड। ये देखो आपने प्रोटियम, प्रोटियम में सिर्फ एक प्रोटॉन होगा और एक इलेक्ट्रॉन होगा, लेकिन हाइड्रोजन का दूसरा आइसोटोप जो है इसे कहते हैं ड्यूटेरियम, उसमें एक प्रोटॉन, एक न्यूट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन। और ट्रिटियम में तो दो न्यूट्रॉन है हमारे पास यहाँ पे, ठीक है, क्या है, दो न्यूट्रॉन, एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है, अंडरस्टैंड। तो ये आप देख सकते हो प्रोटियम को, एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। So this was the video for today. तो आज हमने यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे कंसेप्ट यहाँ पे देखे, इसी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस बन जाते हैं, वो बहुत सारे जितने भी एम एन एस का एग्जाम हो गया, एन डी ए का हो गया, सी डी एस का हो गया, सी ए पी एफ का हो गया, ठीक है, afcat का हो गया, इसी से रिलेटेड अगर ऐसे नहीं आए तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस हमेशा आप देखोगे दोहराते रहते हैं। तो it will be, this video will be very helpful for us. And if you want to purchase any course from Gyanam तो you can contact over these numbers, ठीक है। यहाँ पे आपको जितने भी नंबर मिल रहे हैं, ईमेल मिल रहा है, ठीक है, आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, यूट्यूब को तो यूट्यूब को आप सब्सक्राइब कर ही रहे होंगे, ठीक है, अगर नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर दो। आप इंस्टाग्राम पे हमें ज्वाइन कर सकते हो, इन नंबर पे कॉन्टैक्ट करके आपको कोई कोर्स चाहिए तो आप कोर्स को ले सकते हो, ठीक है। So this was video for today. I hope आप लोगों को ये मदद आएगी, आप एंजॉय आपने एंजॉय करा होगा इस वीडियोस को। तो इसी के साथ वीडियो खत्म करते हैं। जय हिंद, जय भारत।